तो बच्चों आपको 8848 के बारे में पता है? थोड़ा ध्यान से सोचो, कभी सुना हो आपने अपनी लाइफ में 8848 के बारे में? अगर आपको याद आ गया हो तो पता है 8848 माउंट एवरेस्ट की हाइट है। यस, एक्चुअली में ग्राउंड से 8848 मीटर, 8848 मीटर अब अगर हम ऐड कर दें तो आपको थोड़ा ज्यादा हिंट मिल जाएगा। ये माउंट एवरेस्ट की हाइट है। अब आप बोलोगे सर हुई कितने किलोमीटर हुई ये 8848 कितने किलोमीटर हो गई? लगभग 8.8 किलोमीटर के आसपास। ज्यादा नहीं लग रही होगी आपको, आप 10 किलोमीटर तो पैदल चल देते होगे। तो माउंट एवरेस्ट इतना बड़ा है, 8848 मीटर्स, ठीक है, 8.8 किलोमीटर, तो ये तो ज्यादा बड़ा नहीं हुआ इसका मतलब, तो इसमें आराम से चढ़ जाते होंगे। बट एक इसके अंदर फैक्ट है, फैक्ट है कि ये जो एवरेस्ट है ये बेसिकली ये जो पूरी हाइट है आपकी, ये स्ट्रेट नहीं होती कि बस स्ट्रेट आपने चढ़ दिया, कोई एलिवेटर लगा हुआ है सीधा आपको ऊपर ले गया हो, या फिर आपको एकदम इंक्लाइंड सरफेस मिलता है, प्लेन सरफेस मिलता है, ऐसा कुछ नहीं है। एक्चुअली में यहां पर बहुत ज्यादा, ठीक है, आपको हाई एल्टीट्यूड, यहां पर आपको पीक्स मिलेंगे ऐसे ऐसे ऐसे, जिनको एक एक करके पार करना बहुत मुश्किल होता है। और आप यहां पे देखो कि किस तरीके की चढ़ाई है, मतलब कि आपको यहां पे एक कर्व्ड सरफेस भी मिलेंगे, कहीं आपको सीधे स्लाइड सरफेस भी मिलेंगे, और कहीं पर आपको इस तरीके के पीक्स भी मिलेंगे। तो मैं आपको ये क्यों बता रहा हूँ, चैप्टर अभी हमारा फिजिक्स का चल रहा है और हम ये क्यों बात कर रहे हैं, क्योंकि हम बात करने वाले हैं कि जो लोग ऊपर चढ़ते हैं उनको अगेंस्ट ग्रेविटी, बिल्कुल आप मतलब ऐसे हो, आप ऐसे जा रहे हो तो आपको अगेंस्ट, ये आपको आपकी बॉडी है ऊपर की तरफ जा रही है और ग्रेविटी बिल्कुल नीचे लग रही है, मतलब कि आप इस पॉइंट पे हो मान लो और ग्रेविटी नीचे है, ग्रेविटी ये क्या है, फोर्स है, तो फोर्स आपको नीचे खींच रही है पर आप उस फोर्स के अगेंस्ट जा रहे हो। इस चीज को बोलते हैं हम, इस चीज को बोलते हैं Potential. यस, एक Potential वर्ड कहां से आया? Potential का वर्ड होता है जब आप किसी भी चीज को against the force, against the force. तो बेसिकली यहां पे ग्रेविटेशनल फोर्स नीचे की तरफ लग रही है तो Potential क्या हो गया, अगेंस्ट दी फोर्स काम करना, ठीक है। तो आपको ये समझ में आया होगा Potential वर्ड क्या है। तो अब मैं आपको बता दूं कि चैप्टर नंबर जो 2 है, जो चैप्टर नंबर आपका 2 है फिजिक्स का, उसका नाम है Potential and Capacitance. तो हम ये पहले वाला पोर्शन जो Potential है उसको कवर करेंगे, और उस Potential के सामने एक वर्ड लगा हुआ है जिसका नाम है electric potential. अब ये electric potential क्या है? माना कि आपको ये वाला Potential समझ में आ गया होगा कि कोई भी हमारे ऊपर फोर्स नीचे की तरफ लगा रहा है, चाहे ग्रेविटी नीचे की तरफ फोर्स लगा रही है और हम उसके अगेंस्ट जा रहे हैं, तो ये आपका Potential है। इतना आपको क्लियर हुआ होगा। तो अब एक Electric Potential क्या है? इलेक्ट्रिक मतलब अब यहां चार्ज पक्का आ जाएगा। अब चार्ज और Potential का आपस में रिलेशन क्या है ये अब हमें समझना है। तो उसके लिए मेरे को आपको पहले टेस्ट चार्ज और सोर्स चार्ज बताना होगा।
देखो क्या है टेस्ट चार्ज और एक होता है सोर्स चार्ज। देखो एक बड़ा चार्ज है आपका, ठीक है, जो किसी पे फोर्स लगा रहा है, और एक वो जिस पे फोर्स लग रही है। तो हम दो चार्ज, चार्ज को क्यू से शो करते हैं, एक होता है क्यू और एक होता है क्यू नॉट। क्यू जो है आपका वो होता है आपका सोर्स चार्ज, और जो आपका क्यू नॉट है ये आपका होता है प्यारा सा टेस्ट चार्ज। ये वर्क करता है, ये काम करता है और ये बस बैठे बैठे मजे लेता है। देखो अब इनके एक आपको बता देता हूं, एक एग्जांपल के तौर पे समझाता हूं। एक पॉजिटिव चार्ज है, ये आपका क्यू हो गया, क्यू यानी कि सोर्स चार्ज, ये इसी जगह पे बैठा हुआ है और अब ये क्या कर रहा है, अपने से फील्ड निकालता है। बेसिकली ये बाहर की तरफ आपको पता होगा फील्ड निकालता है इस तरीके से, हर तरफ इसकी फील्ड जाती है। ये एक इलेक्ट्रिक फील्ड होती है इसके आसपास, मतलब इसका वो रीजन, इसका वो एरिया जहां पर आते ही आपको फोर्स महसूस होनी शुरू हो जाएगी। मैंने इलेक्ट्रिक फील्ड क्यों बनाई यहाँ पे, ताकि आपको पता लगे कि इस एरिया के, इसके अंदर आते ही आपको, इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर आते ही दूसरा चार्ज पे फोर्स लगना शुरू हो जाएगी। तो ये आपका है सोर्स चार्ज। अब मान लो यहां पर एक आया क्यू नॉट टेस्ट चार्ज, अब ये पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, ठीक है, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव। अब ये इस ए पॉइंट पे है, तो आप मुझे बताओ ये दूर भागेगा या फिर इसके पास आएगा? जाहिर सी बात है पॉजिटिव और पॉजिटिव है तो दोनों में रिपल्शन होगी, पॉजिटिव और पॉजिटिव है तो दोनों में रिपल्शन होगी। तो क्या यही Potential होगा? नहीं, Potential ये चीज नहीं है। आप याद रखो कि Potential जो है वो होता है आपका कि आपका क्या है, फोर्स आप पे इस तरफ लग रही है, फोर्स इधर लग रही है। क्यों फोर्स उस तरफ लग रही है? क्योंकि पॉजिटिव और पॉजिटिव है तो दोनों आपस में रिपेल कर रहे हैं। बट अगेंस्ट दी फोर्स ये क्या करे, अगर वर्क करे, अगेंस्ट दी फोर्स वर्क करे तब होगा Potential। मतलब कि अगर एक पॉजिटिव चार्ज है तो ये इससे दूर जाएगा तब इसमें कोई Potential नहीं होगा, क्योंकि तो फोर्स को फोर्स के डायरेक्शन में जा रहा है। तो Potential तब नहीं होता जब आप फोर्स के डायरेक्शन में जाते हो। आप फोर्स इस तरफ लग रही है और उसके अगेंस्ट आ रहे हो, तो इसका मतलब क्या है, आपके अंदर Potential है, आपके अंदर कुछ पावर है। वहीं पर अगर मैं यहां पर अब मान लो एक नेगेटिव चार्ज का एग्जांपल ले लूं, एक नेगेटिव चार्ज का एग्जांपल, तो नेगेटिव को फोर्स इस तरफ लगने वाली है, यस, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव को खींचेगा, फोर्स इस तरफ लगेगी, तो Potential किस तरफ होगा जाने पे? यस, Potential होगा इसके अगेंस्ट जाने पे, मतलब दूसरी तरफ जाने में Potential ज्यादा होगा। फिर से सुनो, अगर ये यहां पर आपका आ रहा होगा नेगेटिव तो कोई इसमें Potential नहीं है, वो तो इसे खींच ही रहा है, ये वाला प्लस इसे खींच ही रहा है, इसको आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर अगर एक नेगेटिव पॉजिटिव से दूर जाए तो उसमें ज्यादा Potential हो गया। तो बच्चों आपको पता लगा होगा कि Potential क्या है, कि आपको जिस डायरेक्शन में फोर्स लग रही है उससे अपोजिट वर्क करना है, तो वो आपका Potential होगा। और Electric Potential क्या है कि एक चार्ज है जो कि सोर्स है, और एक बेचारा चार्ज है जो कि क्या है आपका टेस्ट चार्ज है। अगर ये इसके फोर्स इधर लग रही है, मतलब ये फोर्स इसको उधर भेजना चाहती है, बट ये इसके अगेंस्ट वर्क कर रहा है, फोर्स के अगेंस्ट वर्क कर रहा है, और जितना इसके पास आएगा उतना ज्यादा Potential होगा। देखो अगर आपसे कोई पूछे इन पॉइंट्स में से किसमें ज्यादा Potential होगा, ए बी सी, इन तीनों में से कहां सबसे ज्यादा Potential होगा, तो सी पॉइंट पे, क्योंकि सी पॉइंट पे ये सबसे ज्यादा पास आ चुका होगा। तो पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल कर रहा है, फिर भी इसके अंदर इतना Potential है कि ये उसके अगेंस्ट वर्क कर रहा है। अब है ना, यहाँ दो वर्ड आते हैं, एक होता है Potential और एक होता है Potential Difference. इन दोनों को थोड़ा ध्यान से समझना, Potential क्या है और Potential Difference क्या है। अगर आप दोनों को इसके बीच में का डिफरेंस समझ में आ गया तो बहुत ही ईजी होगा आपके लिए। तो अब Potential क्या है, बात करते हैं सिर्फ इलेक्ट्रिक, ई मतलब यहां पर क्या है, इलेक्ट्रिक और Potential. तो Electric Potential आपका क्या है? Electric Potential होता है, पहले मैं इसकी डेफिनेशन बताता हूं, ठीक है। When a charge, when a unit positive charge, यहां पर आप ये भी बोल सकते हो when a test charge, test charge मतलब जो काम करेगा, तो work done by a unit positive charge from infinity to a point, यह है Electric Potential. Electric Potential क्या है? Work done on carrying a unit positive charge from infinity to a point. चलो मैं आपको दोनों के बीच का डिफरेंस बताता हूं। एक तरफ है Electric Potential और एक तरफ है electric potential difference. Electric potential difference, दोनों के बीच का डिफरेंस समझेंगे हम दोनों। तो उसके लिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि एक आपने ले लिया, ये आपका सोर्स चार्ज है, दोनों तरफ मैं मान लेता हूं कि आपका यही सोर्स चार्ज है, ठीक है। इस सोर्स चार्ज को क्या लेते हैं, Q और Q ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। और अब यहां पर ये आपका A पॉइंट है और ये आपकी बहुत दूर कहीं इंफिनिटी है। इंफिनिटी मतलब हमें नहीं पता कहां से आया है। इंफिनिटी का मतलब दो चीजें होती है, एक तो नॉट डिफाइंड वैल्यू, एक वो कि पता नहीं कहां से आ रहा है बंदा। तो एक और चार्ज है जो कि क्यू नॉट है। क्यू नॉट मैंने आपको बताया कि ये टेस्ट चार्ज है। टेस्ट चार्ज पता नहीं कहां से आया और इस ए पॉइंट तक आ गया। टेस्ट चार्ज जो कि एक पॉजिटिव चार्ज है, पता नहीं कहां से आया और यहां आ गया, वो इस पॉइंट पे आ गया। तो पूरा सीन क्या हो गया, ये हो गया कि इंफिनिटी से आया, हमें नहीं पता कहां से आया, पर इस पॉइंट तक आ गया। ये भी पॉजिटिव है और वो भी पॉजिटिव है, तो इसने Potential किया ना। Potential इसने कैसे किया, Potential इसके अंदर कैसे आया कि इस पे फोर्स तो लग रही थी इस तरफ, ये पॉजिटिव चार्ज उसको रिपेल कर रहा था, फिर भी इंफिनिटी से यहाँ तक आ गया। तो Potential का मतलब होता है कि इंफिनिटी से एक पॉइंट इंफिनिटी है पर ए पॉइंट तक आ गया। तो इंफिनिटी तो यहाँ पे हमें नहीं पता, पर हमें ये पता है कि अभी कहाँ आया है। तो प्रेजेंट सिचुएशन के लिए होता है Electric Potential कि कहीं से आया होगा बट अभी यहाँ तक आ चुका है। यहाँ पर ये क्या कर रहा है, आपको बता रहा है कि मेरे अंदर क्या है, एक पावर है, मेरे अंदर एक Potential है और मैं यहाँ तक आ चुका हूँ। तो होता क्या है कि चार्ज के बारे में आपको बताता हूँ। मान लो कि एक एटमॉस्फेयर में कहीं चार्ज था, मान लो पॉजिटिव चार्ज था, प्रोटॉन था। अब क्या हुआ, वो चार्ज एटमॉस्फेयर में कहीं था और यहाँ पर भी एक पॉजिटिव चार्ज है, पता नहीं कहाँ से एटमॉस्फेयर में किसी भी थ्री डायमेंशन कहीं से भी वो यहाँ तक आ गया। तो ये आपका पॉजिटिव चार्ज है और वो यहाँ तक आ गया। अब यहाँ पर जो वो आ गया तो ये उसका Potential है, और ये अगर वो और पास आएगा तब क्या बनेगा, तब बनेगा Potential Difference. तो Potential Difference क्या होगा, Potential Difference होगा कि ए पॉइंट पे आपको पता है कि ये चार्ज है, अभी ये वाला चार्ज ए पॉइंट पे है और अब धीरे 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 और आगे आ रहा है किसी बी पॉइंट तक। तो बताओ यहां पर हमें पता है कि इसके पास Potential था, मान लेते हैं कि यहां पर उसके पास Potential की वैल्यू टेन थी, मतलब टेन पावर थी, पर ये और पास आके आपको दिखा रहा है कि मेरे अंदर और भी ज्यादा Potential है, और ये कितना आ गया, मान लो बीस। तो अब मुझे बताओ इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होगा वो होगा Potential Difference के यहाँ पर उसके पास कुछ पावर थी और उसके बाद यहाँ आया और ज्यादा क्या शो कर रहा है वो आपको कि मेरे अंदर वहां आने का भी Potential था और उसके बाद मैं यहाँ पर भी आ सकता हूं। तो उस पॉइंट का Potential टेन और यहाँ का ट्वेंटी। अब Potential की हमारे दिमाग में तीन चीजें आनी चाहिए कि इसका फॉर्मूला क्या है, इसकी यूनिट क्या है, फॉर्मूला क्या है, इसकी यूनिट क्या है, और क्या ऐसा सिंबल है जिससे हम इसे शो करते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं Potential जो होता है Electric Potential, उसको हम शो करते हैं वी से। ये आपका वी, Potential डिफ को, और Potential Difference को कुछ लोग इस वी से शो करते हैं, डेल वी, इसका नाम है डेल वी, डेल्टा वी भी आप बोल सकते हो। और नॉर्मली कुछ लोग इसे ऐसे बोलते हैं वी ए बी या वी बी ए। इसका मतलब है Potential from A to B, Potential from B to A, इस तरीके से शो करते हैं। इससे तो नॉर्मल वी, इसके लिए डेल वी भी शो करते हैं या फिर वी ए बी या वी बी ए। तो ये इसका सिंबल हो गया सबसे पहले Potential का। इसके लिए सिर्फ नॉर्मल वी और इसके लिए ए बी या बी ए, वो डिपेंड करता है किस पॉइंट से कहां तक आया है। चलो अब इसका फॉर्मूला बनाते हैं धीरे धीरे Potential का। तो मैं आपको बताता हूं कि यहीं पे इसका साइड में आपको फॉर्मूला बता रहा हूं कि वी नॉर्मल Potential का फॉर्मूला होता है work done upon test charge, work done upon test charge. इसकी डेफिनेशन अगर आपको ध्यान से पता हो तो क्या थी, Work done by a unit positive charge, work done by a unit positive charge, देखो work done by a unit positive charge from infinity to a point, ये वाला एक पॉइंट हो गया ना, from infinity to a point, तो potential is equal to work done upon charge, work done by charge from infinity to a point. तो इसका और इसकी डेफिनेशन क्या होगी, थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं। इसकी डेफिनेशन होगी work done by unit positive charge from one point to another. इसमें क्या होगा, from one point to another, from A point to B point. तो दोनों में डिफरेंस क्या है, वो था from infinity to a point और यहां पर था आपका from one point to another. तो Potential Difference में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, एक छोटा सा आपका डिफरेंस है कि वो इंफिनिटी से एक पॉइंट तक आता है और ये ए पॉइंट से बी पॉइंट तक आता है। तो चलो अब बात करते हैं हम कि हमने नॉर्मल Electric Potential का जो आपका Electric Potential है उसका फॉर्मूला क्या बनाया, V is equal to आपका W upon Q naught, ये आपका। पर EPD का क्या फॉर्मूला होगा, Electric Potential Difference का फॉर्मूला क्या होगा, तो वो होगा work done B minus work done A, जहां आप अभी आए माइनस जहां आप इनिशियल थे, तो final value minus initial value is equal to W A B upon Q naught, ये इसका डिफरेंस है। देखो फिर से मैं आपको इसका डायग्राम बता देता हूं कि देखो ये एक सोर्स चार्ज था, ये एक आपका सोर्स चार्ज था, यहां पर आपका बी पॉइंट था और आपका ये ए पॉइंट था। वर्क डन हुआ यहां से यहां तक, ये चार्ज ऐसे मोशन करके आया और इस पे फोर्स ऐसे लग रही थी, पर चार्ज बेचारा यहां पर उस पे Potential थोड़ा कम था, पर और उसके ने अपनी ताकत दिखाई और यहां तक आ गया। तो Potential का फॉर्मूला होगा वी बी फाइनल, यहाँ ये पॉइंट है, minus V A is equal to W, जिसे वर्क डन है, A B minus Q naught. अब आप ना आपको एक चीज बता देता हूं मैं कि जो अगर यहां पर बी माइनस ए है तो यहां ए टू बी आएगा, क्योंकि वर्क डन तो ए टू बी हुआ ना। अगर आपसे कोई बोले work done B to A, इसका मतलब वो बी से ए की तरफ गया है, और अगर वर्क डन ए बी लिखा हुआ है तो इसका मतलब वो ए से बी की तरफ आया है, और नहीं तो वो बी टू ए आया। बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट है, ये वाला। इसीलिए हमने ये यूज किया क्योंकि वर्क डन अभी ए टू बी हुआ, और अगर ये वाला यूज करोगे इसका मतलब वो उल्टा गया है। चलो तो आपको पता लग गया होगा Potential क्या है और Potential Difference क्या है। अब इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आता है, और मैं आपको एक एग्जांपल भी दूंगा, वो भी आप खुद से सॉल्व करना। पहले हम देख लेते हैं कि इसके ऊपर क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो तो इसके ऊपर अब क्वेश्चन किस टाइप के आते हैं, एक एग्जांपल की मैं आपको पिक्चर डालूँगा, वो आप चाहो तो यहीं से सॉल्व कर सकते हो, नहीं तो एनसीईआरटी से भी कर सकते हो, सेम इसी टाइप का होगा, पर मैं आपको इसका हिंट दे देता हूं। क्वेश्चन ये है कि एक पॉजिटिव चार्ज है आपका, मान लो ये नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, और एक यूनिट चार्ज है, एक यूनिट चार्ज है। हमेशा आप यूनिट चार्ज को क्या लोगे, एक पॉजिटिव चार्ज लोगे, पॉजिटिव चार्ज लोगे। तो आपको बोला है कि एक पॉजिटिव चार्ज है, मतलब यूनिट चार्ज है, जो कि ए टू बी मूव कर रहा है, ए टू बी मूव कर रहा है या बी टू ए मूव कर रहा है, कुछ भी हो सकता है। पर आपसे सिर्फ सिंपल सा क्वेश्चन आएगा कि वी बी इसकी वैल्यू क्या होगी और इसकी वैल्यू क्या होगी। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, इस क्वेश्चन को करने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि इन दोनों पे किस पे Potential ज्यादा है। अब आपको पता है पॉजिटिव चार्ज है जो ए से बी मूव कर रहा है, तो पॉजिटिव चार्ज एक बार यहां रख के देखो और एक बार यहां रख के देखो। देखो जब हमने यहां रखा होगा पॉजिटिव चार्ज, तो पॉजिटिव और इस पॉजिटिव में भी डिस्टेंस है, मतलब ये इस पे फोर्स लगा रहा होगा पर ज्यादा फोर्स नहीं लगा रहा होगा। यहां फोर्स क्या होगी, कम होगी। अगर आपसे कोई पूछे फोर्स कहां ज्यादा है, बताओ फोर्स आपको पता है कहां पे ज्यादा है, इस पॉइंट पे फोर्स ज्यादा है और इस पॉइंट पे फोर्स कम है क्योंकि दूर है। मैं आपको बता दूं, हमने कूलम्स लॉ में भी यही पढ़ा था कि जितने दो चार्ज दूर होंगे उन दोनों के बीच में फोर्स उतनी ही कम होगी। तो मैं बता दूं आपको कि फोर्स कहां ज्यादा है, बी पे या ए पे? बी पे फोर्स ज्यादा है। तो Potential किस पे ज्यादा होगा, Potential किस पे ज्यादा होगा, Potential ए पे ज्यादा होगा या बी पे? गेस करो। ज्यादा इस पॉजिटिव चार्ज को मेहनत लगेगी यहां रहने में या इसको? जाहिर सी बात है इसको, क्योंकि देखो ये बहुत ज्यादा पास है, ये इसे रिपेल कर रहा है, फिर भी ये, ये टिका हुआ है, तो Potential बी का ज्यादा होगा। तो बताओ वी ए माइनस वी की वैल्यू क्या होगी, नेगेटिव। यहां पे इसका मतलब क्या है, नेगेटिव वैल्यू होगी। क्यों होगी ये नेगेटिव वैल्यू? क्योंकि ए कम है और बी ज्यादा है, तो बड़ी वैल्यू में से छोटी वैल्यू माइनस करेंगे नेगेटिव आएगा। और इस केस में पता है आपको इसका आंसर आएगा पॉजिटिव। क्यों आएगा पॉजिटिव? क्योंकि ये बड़ी वैल्यू होगी और ये छोटी वैल्यू होगी। वैसे ही अब इस क्वेश्चन को उल्टा करते हैं, अब यहां नेगेटिव लेते हैं। अभी भी यूनिट पॉजिटिव चार्ज पॉजिटिव है पर ये नेगेटिव हो गया, तो नेगेटिव इसके होने की वजह से मैं आपको बता दूं कि एक इफेक्ट होगा यहां पर कि इलेक्ट्रिक फील्ड इनवर्ड हो जाएगी, इलेक्ट्रिक फील्ड इनवर्ड हो जाएगी। अब मुझे बताओ किस पे ज्यादा Potential होगा, इस केस पे फोर्स किसके पास ज्यादा होगी? एक एग्जांपल देता हूं। मान लो कि यहां पर एक कोई लड़की है, ठीक है, जो आपको अट्रैक्ट कर रही है, जो आपको अट्रैक्ट कर रही है। अब क्या है, एक लड़का है, ठीक है, लड़के के पास क्या, कहां Potential ज्यादा होगा? अगर वो अट्रैक्ट हो रहा होगा तब Potential ज्यादा होगा, या अट्रैक्शन के बावजूद भी वो अपनी गोल की तरफ जा रहा होगा, मतलब उस लड़की से दूर जा रहा होगा। सोचो यहां पर ज्यादा Potential है या वो दूर जाने में ज्यादा Potential है? जाहिर सी बात है दूर जा, जाने में ज्यादा Potential है। तो वैसे ही ये नेगेटिव चार्ज इस बार इस पॉजिटिव को अट्रैक्ट कर रहा है, तो जब ये पॉजिटिव पास में होगा इसका मतलब ये अट्रैक्ट हो रहा है, और जितना ये दूर जाएगा, जितना ये दूर जाएगा, देखो अभी ये बहुत ही ज्यादा अट्रैक्शन है दोनों के अंदर, पर अट्रैक्शन के होते हुए भी जितना ये दूर जाएगा उतना ज्यादा Potential होगा। तो इस बार Potential बी पे ज्यादा होगा या ए पे ज्यादा होगा? पहले फोर्स देख लेते हैं, फोर्स कहां ज्यादा होगी। फोर्स आपकी जब आप नेगेटिव से दूर जा रहे होगे तो उसमें ज्यादा फोर्स लगेगी, इसलिए फोर्स इस बार कहां ज्यादा होगी? ए पे ज्यादा होगी, क्योंकि दूर जाने में ज्यादा फोर्स लगेगी। पास आना तो बहुत आसान है क्योंकि नेगेटिव आपको अट्रैक्ट कर रहा है। वहीं Potential भी इस बार कहां ज्यादा होगा? ए पे। तो इस बार सिंबल बताओ दोनों क्या हो जाएंगे। इस बार ए ज्यादा बड़ा है तो इसका आंसर आएगा पॉजिटिव और इसका आएगा नेगेटिव। तो ऐसे आपको क्वेश्चन मिलेंगे, आपको साइंस बताने पड़ेंगे। ये आपका एक क्वेश्चन था। अब क्वेश्चन नंबर दूसरे टाइप का देखते हैं कि दूसरा कैसा क्वेश्चन आ सकता है। तो बच्चों अब एग्जाम में दूसरे टाइप का क्वेश्चन कैसा आता है, इसको थोड़ा दिमाग से समझना। इसको लोग है ना इक्वेटोरियल सरफेस, इक्विपोटेंशियल सरफेस के नाम से भी जानते हैं बड़ा। तो मैं आपको बताता हूं कि क्वेश्चन ऐसा आता है कि दो प्लेट ली हमने, दो प्लेट आपको दे रखी होगी, ये दोनों प्लेट में एक में यहां प्लस है और इधर माइनस है, और आपको पता है इलेक्ट्रिक फील्ड ऐसे जा रही होगी प्लस टू माइनस, ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड जा रही है। अब आपको एक प्लेट पॉजिटिव दे रखी है, एक प्लेट नेगेटिव दे रखी है, मतलब एक प्लेट में पूरा पॉजिटिव चार्ज है, एक प्लेट में पूरा नेगेटिव चार्ज है। अब आपको क्या बोला है यहां पर कि एक इंसान इन चार पॉइंट्स पे जाता है, ए बी सी और डी। ये बहुत ज्यादा आता है क्वेश्चन एमसीक्यूज में, इस टाइप का क्वेश्चन कि आपका ये पॉजिटिव चार्ज है और ये नेगेटिव चार्ज है। अब एक चार्ज जो कि पॉजिटिव है, यूनिट पॉजिटिव चार्ज है, वो ए से बी जाता है, बी टू सी जाता है, सी टू डी जाता है, उसके साथ क्या होगा, मतलब उसका आपका Potential क्या आएगा, उसका Potential क्या आएगा। मतलब आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा V A minus V B क्या होगा, V B minus V C क्या होगा, या V C minus V D क्या होगा, या फिर V A minus direct V D भी आपसे पूछ सकता है। तो इस केस में मैं आपको एक जबरदस्त बात बताता हूं। देखो इन दोनों प्लेट से हर पॉइंट पे इक्वल इक्वल डिस्टेंस है, इधर से भी इसे आप बोल सकते हो कि मिड पॉइंट पे, मिड पॉइंट पे, और मिड पॉइंट पे जब इलेक्ट्रिक फील्ड पैरेलल हो, मिड पॉइंट पे जब इलेक्ट्रिक फील्ड पैरेलल हो तो चाहे आप यहाँ से यहाँ आ जाओ तभी प्लस से उतना ही दूर हो, माइनस से उतना दूर हो, यहाँ पे भी आप प्लस से उतना ही दूर हो और माइनस से उतना ही दूर हो, तो आपको लगता नहीं Potential सेम होगा, क्योंकि बार बार आप दूरी तो उतनी है आपकी Potential की, एक प्लस चार्ज से और एक माइनस चार्ज से, एक प्लस चार्ज से एक माइनस चार्ज से, आपका बार बार Potential सेम है। तो इन सब Potential का V A, V B, V C और वी डी सबका Potential सेम होगा, और ले लेते हैं हम लोग एक्स ले लेते हैं। कैसे हमने गेस किया कि सेम होगा? क्योंकि भैया वो बार बार इक्वल डिस्टेंस पर रह रहा है। अगर वो चार्ज इधर उधर जाए फिर तो गेस कर भी सकते हैं कि कहाँ कहीं Potential बढ़ेगा या कम होगा। यहाँ पर हर तरफ Potential क्या है, सेम है। जब ऐसा Potential हर पॉइंट पे सेम हो तो उसे बोलते हैं इक्वी पोटेंशियल सरफेस। ये पूरा का जो पूरा सरफेस आपको दिख रहा है ये आपका इक्वी पोटेंशियल सरफेस बन जाएगा। तो इसका मतलब इसकी भी वैल्यू एक्स है, इसकी भी वैल्यू एक्स है, क्योंकि सब जगह Potential सेम है। तो क्या होगा, एक्स माइनस एक्स क्या होगा, जीरो। तो याद रखना कि इसका आंसर क्या आएगा, जीरो। क्या इसका आंसर भी जीरो? जीरो। सबका आंसर एट लास्ट क्या हो जाएगा, जीरो। तो कई बार एमसीक्यू में इस टाइप के माइंड को थोड़े से हिला देने वाले क्वेश्चन आते हैं, तो याद रखना एक तो क्वेश्चन आता है कि आप ए पॉइंट से बी पॉइंट पे जाओगे, आप अगेंस्ट जा सकते हो और उसके अपोजिट डायरेक्शन में जा सकते हो और उसके टुवर्ड्स जा सकते हो, उस टाइप के क्वेश्चन। और एक आते हैं इस इक्वी पोटेंशियल रिलेटेड क्वेश्चन। अब आपसे क्या पूछा जाएगा दूसरा, कि एक फार्मूला हमें पता है V is equal to W upon Q naught. तो अगर ये Potential जीरो है, ये Potential सारे जीरो है, तो क्या वर्क डन भी जीरो होगा? हाँ, इक्वी पोटेंशियल सरफेस में वर्क डन जीरो होता है। इक्वी पोटेंशियल सरफेस और कुछ इसके बारे में हम Potential के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में और ज़्यादा जानेंगे। ये वाला एग्जाम्पल ज़रूर कर लेना। Bye bye.